हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में Meetha Spring Roll बनाने की रेसिपी फ्रेंड, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा मज़े की रेसिपी है, एक बार ज़रूर बनाइएगा क्योंकि इसे बनाना आसान है और खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। तो इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना होगा एक लीटर फुल क्रीम मिल्क और यहाँ पे दूध को मैंने पैन में डालकर बॉईल करने को चढ़ा दिया है। आप चाहे तो यहाँ पे टेट्रा पैक वाला दूध या जो गाय की दूध होती है ना, उससे भी ये बना सकते हैं। दूध को मैंने लगातार अच्छे से बॉईल कर लिया है और इसमें बहुत अच्छा बॉयल आ रहा है। बीच बीच में रुक रुक कर मैं इसे चलाती जा रही हूँ, जिससे ये बहुत अच्छी गाढ़ी होती जा रही है और इस तरह का बहुत अच्छा से इसमें बॉयल आता जा रहा है। क्योंकि ये फुल क्रीम मिल्क है फ्रेंड्स, तो इसे आप बीच बीच में रुक रुक कर चलाते रहिएगा, जिससे जो है आपका जो दूध है ना बहुत अच्छे से कढ़ेगा। यहाँ पे दूध की बहुत अच्छे से कुक होने की सौंधी सौंधी सी खुशबू आ रही है और मैं इसे लगातार अच्छे से मिलाती जा रही हूँ। क्योंकि हम यहाँ पे दूध का घर पे बनाया हुआ मावा तैयार कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसीलिए हमें दूध को लगातार अच्छे से काढ़ लेना है। ये देखिए दूध अब और अच्छी सी गाढ़ी हो गई है और मैं यहाँ पे अब बिना रुके हुए इसे चलाती जा रही हूँ और बहुत ही अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आ रही है दूध के करने की। तो जब यहाँ पे दूध हमारा इस तरह से बिल्कुल वन फोर्थ रह गया है तो इस पॉइंट पे मैं इसमें आधा कप दूध पाउडर यानी कि सूखा दूध ले रही हूँ और ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसकी वजह से ना आपका जो मावा है घर का बना हुआ वो बहुत ही दानेदार बनता है, उसमें अच्छा टेक्सचर आता है और बहुत अच्छी बॉडी मिल जाती है। इसीलिए मावा में मैंने यहाँ पे दूध पाउडर भी डाला है और डालकर मैं बहुत अच्छे से इसे मिला दे रही हूँ और ये और थिक होने लगा है, इस तरह का गाढ़ा हो गया है। तो यहाँ पे हमें इसे बिल्कुल रिड्यूस कर लेना है, सुखा लेना है, इसीलिए मैं इसे लगातार भुनती जा रही हूँ। तो घर पे फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से आप मावा तैयार कर सकते हैं। किसी भी मीठे डिश में मावा ज़रूर डलता है, तो इस मेथड से आप भी एक बार घर पे मावा बनाइएगा। अगर आप कोई भी मीठे डिश बना रहे हैं तो घर पे मावा तैयार करें फ्रेंड्स, क्योंकि ये अच्छी चलती है और इससे बनी हुई जो डिशेज़ होती हैं ना वो बहुत ज़्यादा मज़े की बनती हैं। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है और बिल्कुल अच्छे से जब रिड्यूस हो जाता है तो इसका जो एग्जैक्ट टेक्सचर है ना वो नज़र आने लगता है। तो यहाँ पे बहुत प्यारा सा कलर भी आ जाता है, बिल्कुल बेज सा कलर आ जाएगा और बहुत ही प्यारा दानेदार सा टेक्सचर। तो घर का बना हुआ मावा फ्रेंड्स बहुत ही कमाल का होता है। ये देखें जैसे जैसे मैं इसे भूनती जा रही हूँ ना बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मावा अपना जो लुक है पूरा ओरिजिनल टेक्सचर का होते जा रहा है और इस तरह से हमें घर पे बनाया हुआ मावा हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए मैंने इस तरह से इसको और लगातार भून लिया है और ये पूरा पैन को छोड़ने लगा है। तो यहाँ पे आप इससे रबड़ीदार खीर बना लें या कोई भी कलाकंद बना लें या फिर कोई भी बर्फ़ी बना लें, सारी की सारी रेसिपीज़ बहुत ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मावा इस तरह से भुनकर दानेदार टेक्सचर का हो गया है। तो अब मावा हमारा हो गया है तैयार, इसे साइड पे कर लेती हूँ, ठंडा होने देती हूँ। अभी मैंने आधा कप मैदा लेना है और इसमें हमें एक कप दूध डालना है। दूध मैंने थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे डाल रही हूँ, अगर ज़रूरत लगेगी तो कम डालूँगी, लेकिन यहाँ पे मैंने तकरीबन थ्री फोर्थ कप तो दूध डाला ही है इसमें। और डालकर ये बहुत अच्छे सा मैदे का घोल हमारा तैयार हो गया है, इसे बनाकर साइड पे कर लें।
अब हमें लेना है छिलका हटाया हुआ बादाम और काजू और साथ ही मैंने यहाँ पे हरी इलायची ली है, जिसका मैंने जो दाना है वो अलग सीड निकाल कर यूज़ किया है। तो अभी एक ग्राइंडर जार ले लीजिए और उसमें बादाम और काजू डालिए और साथ ही आपको जो इलायची का दाना है ना वो भी डाल देना है और डालकर इसे ग्राइंड कर कर दरदरा सा पाउडर कर लेना है। तो अब आते हैं हम हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ़, जहाँ पे जब ये पाउडर रेडी हो गया है तो अभी हमने मावा लेना है। तो यहाँ पे जो हमने खोया बनाकर रखा है फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा ठंडा हो गया है, रूम टेम्परेचर पे आ गया है। तो अभी मैं इसे बोल में लेकर इसको ना थोड़ा सा तोड़ लेती हूँ, इसको चूरा कर लेती हूँ, जिससे इस तरह का टेक्सचर हो जाएगा। और अब इसमें हमारा ये जो काजू, बादाम और इलायची का पाउडर है ना, ये डाल देना है। डालकर बहुत अच्छे से मिला देना है। या आप चाहें यहाँ पे तो पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं एक टेबल स्पून। और इस तरह से हमारी ये स्टफिंग बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसे बनाकर हमें साइड पे कर लेना है। और अब इसी के साथ हमें लेना ब्रेड स्लाइसेस। तो मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड लिया हुआ है और इसे मैं पहले रोल कर ले रही हूँ। और जब इस तरह की ये फ्लैट हो गई है तो इसके जो कॉर्नर्स है ना, ब्राउन पोर्शन है, उसे हमें कट कर कर निकाल देना है। तो इस तरह से नाइफ़ से बहुत ही अच्छे से आप इसे काट लीजिएगा और जो वाइट पूरा ब्रेड स्लाइस है वो इस तरह से रेडी हो जाता है। तो अभी हमें लेना है हमारा बनाया हुआ स्टफिंग, जो हमने मावे के साथ में और काजू बादाम का पाउडर डालकर बनाया हुआ है, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़े का है। तो इसे हमें यहाँ पे डाल देना है और डालकर आपको याद होगा हमने वाइट पेस्ट बनाया था, वो हमें इसमें इस तरह से साइड्स पे लगा देनी है, जिससे ये चिपका लेगा आपस को और बहुत अच्छे से खुलेगा नहीं। और इस तरह से ब्रेड को हमें रोल कर देना है फ्रेंड्स और ये हमारी मीठा ब्रेड स्प्रिंग रोल इस तरह से बनकर तैयार हो गई है। सारे के सारे मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और बहुत ही प्यारे दिख रहे हैं फ्रेंड्स। के बिल्कुल नया यूनिक मेथड से मैं आपको एक मीठा स्नैक बनाना सिखा रही हूँ, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसे बनाएँगे तो इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही लाजवाब होता है। तो बच्चे बड़े सभी शौक से खाएँगे, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कभी हल्की फुल्की भूख लगे तो चलते फिरते भी इसे खा सकते हैं और इसे बनाकर भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब मैं क्या कर रही हूँ कि मैंने सारे बनाए हुए एक एक कर कर Meetha Spring Roll ले लिया। जो हमने वाइट पेस्ट बनाया था ना, सबसे पहले उसमें हमें डिप करनी है और साथ ही जो यहाँ पे क्रम्स है ना, वाइट ब्रेड स्लाइसेस के मैंने क्रम्स बना लिए हैं, उसमें मैं कोट कर दे रही हूँ, जिससे इसकी ऊपर की लेयर जो है ना क्रिस्पी हो जाएगी। और इस तरह से सारे के सारे हमें एक एक कर कर बना लेने हैं। और आप चाहें तो इसे इस तरह से बनाकर जिपलॉक बैग या किसी कंटेनर में डालकर दो तीन दिनों तक डब्बे में भरकर रख भी सकते हैं और जब जी चाहे इसे निकालें और फ्राई कर लें। मैं साथ साथ आपको फ्राई करना बता रही हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है और ऑयल जब अच्छी गर्म हो गई है तो मैंने एक एक कर कर यहाँ पे ये डाल दिया है और डाल कर इसे इस तरह से फ्राई कर ले रही हूँ। हल्का हल्का फ्लिप कर दे रही हूँ जिससे सभी तरफ प्रॉपर ये सीकेगा और कलर बहुत प्यारा गोल्डन सा आएगा। और जो जो सिकता जा रहा है, कलर जिसका गोल्डन होता जा रहा है, वो उसे आप निकालते जाइएगा। और जैसे जैसे ये फ्राई हो रही है ना, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, वो मावा वो इलायची का फ्लेवर बहुत ही अच्छा सा यहाँ पे फ्लेवर आ रहा है और ये बहुत अच्छा सा स्वीट स्नैक बनकर तैयार हो गया है। तो इस फ्राइड स्वीट स्नैक को यानी कि मीठा ब्रेड स्प्रिंग रोल को एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब तक गोल्डन सा कलर नहीं है तब तक इसे फ्राई करते रहें और जब सुनहरे से हो जाए तो इसे निकाल लीजिए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हमारा फ्राइड स्वीट स्नैक बनकर तैयार है, जो कि बहुत ही कमाल का बना है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तभी आपको इसका जो टेस्ट है ना वो समझ में आएगा। आप चाहें तो इसे सर्व कर सकते हैं चॉकलेट सिरप के साथ में या स्ट्रॉबेरी क्रश के साथ में, बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है। और ये देखें, बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग सा हमारा ये स्वीट स्नैक बनकर तैयार हुआ है। एक बार रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना रखिए बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.